मनोहर गवशाला खेरा गड़ संकल्पित है नेत्रवीन सुनैना गवमाता की सेवा है तू जहां 32 गववन्स की आखों की नियमित रूप से सेवा जारी है और कुछ विशिष्ट वैज्यानिकों के सनलक्षण में यह रिसर्च कारी भी चल रहा है कि गवमाता आगामी भविश्य में नेत्र विहीन होये ही ना मतलब गायों के अंधत्व की मुक्ति है तू हम एक ऐसा प्रयास कर रहे हैं जो सभी गवमाता हैं इत्त इत्त चनूबिव विराजमान जिसको गोल्डणबूक वर्ल्ड रिकार्ड रापत है और विश्यस्त रूप से यहां पर विशेश्य में गहां तो जो जिसे चरकरशी कहते हैं कि गोमे वस्ते लक्षमी गोमुत्रे धनवन तरी हम उस पे चरितार्थ कर रहे हैं और गोधन को गोधन माने ऐसा हम परिकल्पना लेके आगे बढ़ रहे हैं इसी हेतु हम गोमुत्र से एक लेक्विट फर्टलाइजर बनाए हैं जिसका विश्व गोधन बनाने के तरफ आगे बढ़ें आगे बनाने के तर आगे घर्टलेश कर ordered गोमुत्रिंड़ के तर आगे बनाने कर शोओ कितिकी तर आगे बनाने बिएमाँ… पापिए मीमाँ... कर दो सकक्रैंट लुड़ाए कर दो है अधियोकारी नजाको मार पाले हाति हूं कारे रजाको मार पाले जी वो जी वो जी वो जी वो हुऑ कर दो कर दो कर दो पंजिना मुगतायो सवातावर बड़ा शिरो मंगला रंग जय जाओ पेज़ा अर्म महावावावावावी मंग्या पूरे जो मनोहर गोशाला का नाम पूरे विश्व में आज गुंजायमान है एक फसल अमरीत के मात्यम से उसका हमें जो आशिरवाद प्रदान किया मुझे जोडने का मुझे आगे बढ़ने का जो असर प्रदान किया मैं आपको तर्बत्य प्रणाम करते हुए आपका अभिनंदन करता हूँ एक सुचालीस करोड लोगों में ये इतने ही लोग है जो बहुत पुर्णेशाली है जो एक इतिहास बनेने वाले जीवदया धाम का जीरावला पार्ष मनोहर जीवदया धाम का हमें साक्ष बनने का उसर मिला है 33 गड़ ही नहीं भारत में मनोहर गौसाला खेरागड का नाम काम देनु गौमाता के कारण प्रसित हो गया है थोड़े ही दिनों पूर जैन संत आचारे विद्या सागर जी का यहां प्रविस हुआ और उन्होंने काम देनु गौमाता को अपने मखार विंद से मंगलिक दिय या गौरों की बात है अब हम हमारे अतित्यों का यहां पर मनोहर गौसाला की तरफ से विशेष हम आतित्य और संबान करना चाहते हैं आप सभी की तालियों के बीच चाहूंगा कि विशेषी गौरा को बहुत सेवा अलंकरन यह प्रदान करते वे मनोहर गौसाला अपने आप में एक ऐसा माध्यान है जो हमारे जीवन के हर उक्षन और हर चीजों में भागेता है दो तीन बाते हैं जो जो काय होती है या जो कामधेनू गाय है जो अप यह है उसमें जो चरक अचार सहिता में जो लिखा हुआ है उसको हम चरितार्थ करने का प्रयाज कर रहे हैं और उसमें जो आपका योगदान है मुझे लगता है विश्व में इस तरीके से कोई और करके ऐसी चीजों को नहीं महा रहा है क्लासकर मनोहर जो गौशाला बनी है और दस साल में इसने जो अचीवमेंट किये हैं उसके लिए इनको बहुत बधाई हो मुझे लगता है कि विश्व में अभी तक किसी ने इस एंगल से गोबर अधारित जो हमारी व्यवस्था है उस पर रीधिंग नहीं किया और आने वाले समय में हम सब मिलकर और कुछ ऐसा नया जो आपका इन्वेंशन होगा उसका वैग्यानी का अधार जरूर प्रदान करे मुझे जो काम करना है आपको मालूम होगा कि एक करोण पस्रों को खिलाना उनका प्रभंदन करना ये बड़ी बड़ी चुनोती है तो बयक्त ने जो पसल अम्रत हम को बना के दिया था और जिसका हमने वरहद इस्तर पे इस्तेमाल किया तो हमने 25 प्रदीशत कुरूरक की ब आप विस्तर प्रदीशत जहर कम हमारी भूमी में गया जो कि आज कल हमारी भूमी उर्वरक के प्रासानिक उरोर के कारान बहुत वह हो रही है आगे भी हमारे कई फसलों में प्रयोक चल रहे हैं और आप सब जो इस गवसाला से जुड़े हैं अकिलवाय जुड़े हैं ये जो महानकार यग्या आप कर रहे हैं हमारी इसमें पस छोटी सी ये आउती है और मैं आपको विस्वाज दिलाता हूं कुलपती जी ने भी हम लोग को निर्देश देके रखा है कि जो भी मनोहर गौसाला का काम आएगा उसको पूरी तनमयंता से करना है तो हम आपके साथ ज अत्यांत आज गर्ववा खुशी का पल है कि हमें उजे यहां दो तीन बार लगवा आज मैं तीसरी बार आरही हूं और सच कहें तो हजारों मैंने वर्ल्डेकार्ड सेटिपिकेट दिये हैं लेकिन यहां जब आता है जब बनता है तो मुझे एक आंतरिक आनंद और खुश जा रहे हैं उनका यहां वार रिकार्ड जो गोगर से बनी चटाई का है इस तरह की गोगर की चटाई पूरे विश्व में कहीं नहीं बने होगी कि हमारे से माननीय प्रभान मंत्री जी ने भी इस चटाई की तारिक दिया यह पाच्वा वर्ल्ड रिकार्ड मनोहर को उशाला की एक स्मॉल संस्ता को मिल रहा है यह चत्यस गड़ रत्न शीरो मनी परम पुझ्या मनोहर गुरुवरिया की रिपासे हो रहा है मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूं सब कुछ उन्हें समर्पित करता हूं आपकी मुष्कान कलाकंद से भी मधूर है आपकी मुष्कान कलाकंद से भी मधूर है आपकी मुष्कान कलाकंद से भी मधूर है आपकी मुष्कान पदम बया का एक स्वपना है कि मुझे यहां दस अजार गाई करनी है पदम बया हम पूरे सब आपके साथ में हैं और ये सायद दो तिन साल के अंदर ये उनका स्वपना पूरा हो जावे वैसी हम भगवान से प्रात्ना करते हैं काई चारा खाती है भूसा काती हमारे प्रि उप्योग में ना आने वाली है बस तो खा करके हमको बदले में गोबर देती है गोमोत्र देती है अरे गाय का कोई भी ऐसा चीज जो हमारे उपियोग में ना आने माला हो यह जो सेवा का प्रकल्प जो कॉइरागड़ में चल रहा है वाहाँ पर पिछले पाइच वर्सों से विश्व की अद्विती गाये अलोकिक गाय कामदेनू गौमाता सौम्या विराजमान है। इस गौल्डन बूक आफ वर्ल्ड रिकार्ट प्राप्त है। इसकी पूछ को विश्व रिकार्ट से अलंकरित किया गया है। 54 निंच लंबी यह गौमाता की पूछ वास्तविक रूप में एक अलोकिक द्रिश्य और जो भी उसे दर्शन करता है वो अपने आपको धन्य-धन्य मानता है। मैं आप सबसे निविधन करता हूँ, अपील करता हूँ और निमंत्रित भी करता हूँ कि आप हमारे मनोहर गौशाला में पधारिये और इस कांधनु गौमाता के दर्शन की दिए। जै जिनेंद्र, मनोहर गौशाला खेरागर्ड चतिसगर्ड आप सभी को सादर प्रणाम जै गौमाता। मनोहर गौशाला दस वर्शों से गौशेवा के छित्र में एक अध्विती अलंकरन प्राप्त किया है। जहां पर बुड़ी, बिमार, अपंग, नेत्रवहीन, गौमाताओं की बहुत ही विस्तृत रूप से सेवा की जाती है। उन्हें मदर फादर की तरह रखा जाता है। और उनके पूरे के पूरे सत्व को ध्यान में रखकर, उनके भावी जर्म को ध्यान में रखकर प्रभू के दर्शन कराय जाते हैं। परमात्मा के दर्शन के उद्देश यही है कि उनका यह भव तो तरे ही और आने वाला भव भी उनका बहुत सुरब में हो और बहुत अच्छा हो इस भावों से हम जीवदया का यह कारे कर रहे हैं और पुरी देश और दुनिया मनोहर गउशाला के लिए जो सुभेच्छाए बेज रही है जो आशिरवाद भेज रही है और जो सयोग राशी बेज रही है उससे हम हमारा जो कारी करने की शक्ति बढ़ी है मैं पुना अपील करता हूं कि हम अभी ग्यारा सो गौववंश के लिए एक बहुत सुंदर शेट जो द्वापर यूग की तयारी में हम हैं जह पर जहाँ पर एक तलाब का निर्मान हुआ है एक पशुचित इस्तालय का निर्मान लगभग सिविल कारिये पूर्ण हो चुका है जो विष्विस्तरी पशुचित सालह बनाने की हमारी योजना है मैं चाहूंगा आप सभी उस विश्व पसुचिक सालह और रिसर्च सेंटर में अपना पुर्ण समर्थन दे अपना तन मन धन इसमें समाहित करें जीवदया का पुर्ण प्राप्ते करें और मनोहर गौशाला के साथ जुड़े मनोहर गउशाला एक ऐसा प्रकल्प लेके चल रही है कि गाये जो गौव का जो मुंत्र है गोव का जो गूबर है मतलब गौमुत्रे धनवंतरी और गो मैवस्ते लक्षमी पर काम कर रही है रिसर्च कर रही है हम गौमुत्र से लिक्विट जानिकों के द्वारा वहाँ पर रिसर्च कारीय जाई है और हमने इसका विस्विस्तरी पेटेंट कराने का भी एक लक्ष लिया है जिसमें हमें यूएस पेटेंट की स्विकृति प्रत्र जर्मन से से प्राप्त होई है यह सब आप सभी से शेयर करने का एक बहुत अच्छा आज हमें मौका मिला है जो हमने अभी कुछ दिन पूर्व मनोहर गोशाला का इस्थापना दिवस मनाया प्रभु पार्शुनात का जन्म कल्यानक मनाया और हजारों की संख्या में यहां पर आप सब पधारे तो यह मैं निश्चित तोर पर यह कहूंगा कि आप यहां पधारते रहे और काम धेर्म माता जो विश्व की जायो झाता जाया चाता जाया झाता जायो य हूई कारश्या झाल से बेपकर लाटाबव उल्डेव